हेलो गाइस, आज हम वास्तविक फलनों का बीजगणित के बारे में बात करेंगे। अर्थात हम ये हमने मैथ्स में ये पढ़ रखा है कि कोई भी संक्रिया मैथ्स में ओनली चार प्रकार की संक्रियाओं का यूज़ करते हुए हम काम करते हैं, जैसे जोड़, घटाव, गुणा और भाग। इन चार से हमारा मैथ्स के सं, ये चारों संक्रियाओं से हमारा मैथ्स चलता है। इस इन्हीं के आधार पर बीजगणित के अंदर हम इन्हीं संक्रियाओं का यूज़ करते हुए हम बात करते हैं। तो हमारी पहली संक्रिया आती है दो वास्तविक फलनों का योग, यानी कि योग करना है, दो वास्तविक संख्या लेनी है और उनका योग करना है। यानी कि मैं सिंपल शब्दों में कहूँ कि दो फलन आपके पास अगर उनको जोड़े तो किस कंडीशन के अंदर उनको जोड़ा जा सकता है। तो इसमें सबसे पहला आता है दो वास्तविक फलनों का योग, यानी एफ कोई फंक्शन है such that x tends to R वास्तविक फलन की ओर, और g such that x tends to R, ये भी कोई दो वास्तविक फलन है। ये दो वास्तविक फलन यानी एफ और जी, एक्स से कहाँ जा रहे हैं, आर की तरफ, जहाँ स्मॉल एक्स सबसेट किसका है, आर का। यानी कि अगर हम एफ एक्स ले तो ये एक्स किसका आएगा, स्मॉल आर का। आर क्या बता रहा है, वास्तविक फलन को। अगर इन दोनों फंक्शनों को अगर हम जोड़े तो यानी एफ प्लस जी करना होगा, तो हमने एफ प्लस जी भी कहाँ जाएगा, एक्स टेंड्स टू आर। देखिए एफ किसका है, एक्स टेंड्स टू आर का, वाई किस, जी किसका है, एक्स टेंड्स टू आर का, तो ये भी किसका होगा, एफ प्लस जी भी सच देर किसका होगा, एक्स टेंड्स टू आर को। को सभी स्मॉल एक्स क्या है, एलिमेंट किसका है, कैपिटल एक्स के लिए, यानी स्मॉल एक्स जो भी होगा वो किसका एलिमेंट है, कैपिटल एक्स के लिए। अब इनको अगर जोड़े तो एफ प्लस जी लिख दिया स्मॉल एक्स, ये तो अगर इनको जोड़े एफ प्लस जी को तो ये फंक्शन किसमें आ जाएगा, f x plus g x की फॉर्म में। और ठीक इसी तरह अब अगर इनको घटाया जाए, यानी कि अगला क्या हो जाएगा, एक वास्तविक फलन में से दूसरे को घटाने, एक में से अगर दूसरे को घटाओ तो उस कंडीशन हम क्या करेंगे, f such that x tends to R, यानी कि फंक्शन तो वही है हमारे पास एफ और जी, वही प्रोसेस चल रही है, वही वास्तविक फलन है, तो एक्स सबसेट किसका हो जाएगा, आर का। तब अब एक में से दूसरे को घटाते हैं, यानी एफ और जी, यानी एक्स टेंड्स टू आर है, तो जो फलन मिलेगा वापस घटाने पर, जाहिर सी बात है दो फंक्शन को हम घटाने पर वापस हमें एक फंक्शन प्राप्त होता है, वो फंक्शन भी क्या होगा, एक्स टेंड्स टू आर, यानी एक्स से आर की तरफ मूव करेगा। और एक्स कहाँ से लिया जाएगा, किसका एलिमेंट होगा, आर के लिए, तो हम कह सकते हैं एफ माइनस जी, ये आपके पास, ये एक्स आपके पास, तो f x minus g x हमें प्राप्त होगा।
अगर इसका तीसरा देखिए, एक अदिश से गुना तो f such x tends to R, alpha एक अदिश है, यानी अदिश में भी आपको ये देखना है वास्तविक संख्या होनी चाहिए, काल्पनिक संख्या से कोई लेना देना नहीं है। यहाँ पे फ़ंक्शन में जब भी बात करेंगे हम रियल नंबर की ही बात करेंगे। अल्फ़ा एफ, अल्फ़ा क्या अदिश है, एफ फ़ंक्शन है, जब एक्स टेंड्स टू आर है तो ये भी कहाँ जाएगा, एक्स टेंड्स टू आर में एक फलन होगा। अल्फ़ा एफ एक्स इक्वल क्या हो जाएगा, ये एक्स है जो प्रोसेसिंग जो करेगा वो एफ के साथ करेगा, यानी फ़ंक्शन के साथ करेगा। तो एक तरीके से मैं आपको ये भी कह सकती हूँ, अगर एक्स ना हो तो ये फ़ंक्शन की भी कोई वैल्यू नहीं है, ऑपरेट नहीं हो सकता, यानी कि एक्स वाई कोई भी आपके पास हो तभी ये ऑपरेट होगा। तो अल्फ़ा एफ एक्स इक्वल क्या हो जाएगा, अल्फ़ा एफ एक्स। ठीक इसी प्रकार अगर दो वास्तविक फलनों का गुणन किया जाए, यहाँ तो अदिश से गुणा किया था, अब दो वास्तविक फलन ही ले ले उनका गुणा किया जाए तो उस गुणन को हम क्या कहते हैं, बिंदु से गुणन भी कहते हैं। इसके लिए देखिए f such that x tends to R और जी, ये आपके पास फ़ंक्शन है, इसका प्रांत और परिसर आपको पता हो गया है कि एक्स से स्टार्ट होके आर की तरफ जाएगा। गुणा करवाया जाए अगर इनका तो आपके पास क्या मिल रहा है, एफ जी, ये भी कहाँ जाएगा, एक्स टेंड्स टू आर। ये ऑपरेट कब होगा, जब यहाँ कोई एक्स लगेगा, तो एफ जी एक्स जब गुणा किया तो ये एक्स एफ के साथ भी होगा, जी के साथ भी होगा, यानी एफ एक्स और जी एक्स, जहाँ एक्स एलिमेंट किसका है, एक्स द्वारा परिभाषित फलन है। इसी में देखिए दो वास्तविक फलनों का भागफल एफ और जी, दो फलन है, ये एक्स टेंड्स टू आर की तरफ जा रहे हैं, यानी प्रांत और परिसर हमें पता है, और एक्स सबसेट किसका है, आर का। जी से भागफल जिसे एफ अपॉन जी से निरूपित करते हैं, एक फलन है जो सभी एक्स एलिमेंट कैपिटल एक्स के लिए, हमें ये ध्यान रखना है कि g x not equal zero. मैं आपको ये कह दूं, कोई भी फलन की बात करें तो हमेशा ये ध्यान रखना है कि अपॉन में जो फलन होगा वो कभी जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए। के लिए f upon g x, x लगेगा तब ये ऑपरेट करेगा, तो इसको f x upon g x लिखा। ये f x upon g x हमने पढ़ा भी था कि f x upon g x एक परिमेय फलन भी होता है, द्वारा परिभाषित है। क्लियर?